हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel target CivilServices में। तो दोस्तों आज हम जो बात करने वाले हैं वो करंट अफेयर्स 2021 के February मंथ की। इस वीडियो में दोस्तों हम पूरा कंप्लीट February मंथ का करंट अफेयर्स देखने वाले हैं। करंट अफेयर को हमने कैटेगराइज किया दोस्तों अवार्ड्स एंड स्पोर्ट्स में, अपॉइंटमेंट्स, डेज एंड थीम, योजना और वर्ल्ड अफेयर्स। इन सारे पॉइंट पर हम एक एक करके डिस्कस करेंगे। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात आती है अवार्ड्स की। यहाँ पे हमारा फर्स्ट टॉपिक रहेगा दोस्तों अवार्ड्स। February में किसे ICC men's player of the month award के लिए नामित किया गया है? तो ये नामित किया है ऋषभ पंत को। राइट आंसर है यहाँ पे दोस्तों ऑप्शन वन ऋषभ पंत। यहाँ पे मैं आपको बता दूं दोस्तों, ऋषभ पंत के साथ ही इंग्लैंड के जो रूट और आयरलैंड के पॉल स्टर्लिंग को ICC men's player of the month award से सम्मानित किया गया है। और यहाँ पे हम पंत की बात करें तो इन्होंने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ दो टेस्ट मैच खेले थे और वहां पे इन्होंने सिडनी में 97 रन बनाकर इंडिया को एक ऐतिहासिक जीत दिलाई थी। इसलिए इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। हाल ही में किसको कोविड क्रूसेडर अवार्ड 2020 से सम्मानित किया है? तो ये सम्मानित किया है इकबाल सिंह चहल को। राइट आंसर है यहाँ पे दोस्तों ऑप्शन थर्ड। मुंबई नगर निगम के आयुक्त इकबाल सिंह चहल को कोविड क्रूसेडर अवार्ड से सम्मानित किया है। फेमिना मिस इंडिया वर्ल्ड 2020 का खिताब किसने जीता है? तो ये जीता है दोस्तों मनाशा वाराणसी ने। तेलंगाना की मनाशा वाराणसी ने फेमिना मिस इंडिया वर्ल्ड 2020 का खिताब जीता है। और फेमिना मिस ग्रैंड इंडिया 2020 की बात करें तो ये मनिका शोकोन ने अपने नाम किया है। और मान्या सिंह ने दोस्तों ये उत्तर प्रदेश की रहने वाली है और यह मिस इंडिया 2020 रनर अप का ताज इन्होंने अपने नाम किया है। तो आपको याद रखना है फेमिना मिस इंडिया वर्ल्ड 2020 का जो खिताब है वो मनाशा वाराणसी ने जीता है। और ये कहाँ की रहने वाली है? ये रहने वाली है तेलंगाना की। हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री को स्कॉच मुख्यमंत्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ये सम्मानित किया गया है दोस्तों आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर जगनमोहन रेड्डी को। याद रखना है यहाँ पे राइट आंसर होगा ऑप्शन टू, स्कॉच मुख्यमंत्री पुरस्कार से डॉक्टर जगमोहन रेड्डी को सम्मानित किया गया है। हाल ही में किस देश ने मणिपुर के पूर्व अध्यक्ष डॉक्टर थंगजाम धबली सिंह को order of the rising sun से सम्मानित किया है? तो ये सम्मानित किया है दोस्तों जापान ने। राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन फोर। जापान ने मणिपुर चिकित्सक और राज्य पर्यटन मंच के पूर्व अध्यक्ष डॉक्टर थंगजाम धबली सिंह को order of the rising sun से सम्मानित किया है। तो आपको याद रखना है दोस्तों, राइट आंसर है यहाँ पे जापान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Dada Saheb Phalke international film festival 2021 में मोस्ट वर्सेटाइल एक्टर के रूप में किसे सम्मानित किया है? तो ये सम्मानित किया है के के मेनन को। राइट आंसर है यहाँ पे दोस्तों ऑप्शन फोर। के के मेनन को Dada Saheb Phalke international film festival 2021 से सम्मानित किया है। इनको दोस्तों मोस्ट वर्सेटाइल एक्टर के रूप में पुरस्कृत किया। तो आपको याद रखना है दोस्तों, क्योंकि आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और यहाँ पे हम बात करें Dada Saheb Phalke international film festival की, तो दोस्तों ये भारत का सबसे प्रतिष्ठित पुरस्कार समारोह में से एक है, जो उन अभिनेताओं और कलाकारों को सम्मानित करता है जिन्होंने भारतीय सिनेमा में योगदान दिया है। निम्नलिखित में से किसने बेस्ट एक्टर के लिए Dada Saheb Phalke international film festival awards 2021 जीता है? तो ये जीता है दोस्तों अक्षय कुमार ने। राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन टू अक्षय कुमार। तो दोस्तों यहाँ पे मैं बता दूं कि Dada Saheb Phalke international film festival award Mumbai में दिए गए हैं और इस दौरान तानाजी द अनसंग वॉरियर को बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला है और साथ ही फिल्म लक्ष्मी के लिए अक्षय कुमार को बेस्ट एक्टर का और वहीं छपाक के लिए दीपिका पादुकोण को बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है। तो आपको याद रखना है क्योंकि ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। और एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पे, बेस्ट क्रिटिक्स का अवार्ड जो मरणोपरांत मिला है सुशांत सिंह राजपूत को। तो याद रखना है आपको, आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। निम्नलिखित में से किस भारतीय को international anti corruption champions award से सम्मानित किया है? तो ये सम्मानित किया है अंजलि भारद्वाज को। International anti corruption champions award से आरटीआई कार्यकर्ता अंजलि भारद्वाज को सम्मानित किया है। अमेरिकी सरकार द्वारा देश दुनिया के कुल 12 लोगों को इस सम्मान से सम्मानित किया है। और दोस्तों यह सम्मान भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ने के लिए इन लोगों को दिया गया है। तो आपको याद रखना है, international anti corruption champions award से अंजलि भारद्वाज को सम्मानित किया है। क्वेश्चन है दोस्तों, ऑस्ट्रेलियन ओपन 2021 का पुरुष एकल खिताब निम्नलिखित में से किसने जीता है? तो ये अपने नाम क्या है, नोवाक जोकोविच ने। यहाँ पे राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन थर्ड, नोवाक जोकोविच ने रूस के डेनियल मेदवेदेव को हराकर ऑस्ट्रेलियन ओपन 2021 का पुरुष एकल खिताब अपने नाम किया है। यहाँ पे हम दोस्तों बात करें नोवाक जोकोविच की, तो इन्होंने ऑस्ट्रेलियन ओपन का खिताब ये नौवीं बार अपने नाम किया है। और दोस्तों यहाँ पे आपको कमेंट करके बताना है कि नोवाक जोकोविच किस देश से अपना संबंध रखते हैं। महिला एकल वर्ग में ऑस्ट्रेलियन ओपन 2021 का खिताब किसने जीता है? तो ये जीता है नाओमी ओसाका ने। राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन वन नाओमी ओसाका। महिला एकल वर्ग में ऑस्ट्रेलिया ओपन 2021 का जो खिताब है वो नाओमी ओसाका ने अपने नाम किया है।
बयासवीं सीनियर राष्ट्रीय टेबल टेनिस चैंपियनशिप 2021 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? तो ये जीता है जी सातियान ने। राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन टू। हरियाणा के पंचकला में आयोजित बयासवीं राष्ट्रीय टेबल टेनिस चैंपियनशिप 2021 का पुरुष एकल का जो खिताब है वो जी सातियान ने अपने नाम किया है। और senior national table tennis championship में महिला एकल खिताब की बात करें तो यह खिताब जीता दोस्तों मनिका बत्रा ने। यह खिताब मनिका बत्रा ने दूसरी बार अपने नाम किया है। इससे पहले दोस्तों इन्होंने 2015 में नेशनल अवार्ड अपने नाम किया था। मतलब senior national table tennis championship में महिला एकल का जो खिताब है वो मनिका बत्रा ने अपने नाम किया है। अब नेक्स्ट पॉइंट आता है महत्वपूर्ण योजनाएँ से। तो दोस्तों अब हम बात करेंगे फरवरी मंथ में जितनी भी योजनाएँ लागू की गई है या लॉन्च की गई है, इन सारी योजना पर हम डिस्कस करेंगे। भारत के किस राज्य ने हर घर पानी हर घर सफाई मिशन की शुरुआत की है? तो इसकी जो शुरुआत है दोस्तों वो पंजाब में की गई है। पंजाब राज्य यहाँ पे राइट आंसर होगा। पंजाब के सीएम कैप्टन अमरिंदर सिंह ने मार्च 2022 तक सभी घरों में 100 प्रतिशत पीने योग्य पाइप जलापूर्ति के लक्ष्य को पूरा करने के लिए सरकार के अभियान के हिस्से के रूप में हर घर पानी हर घर सफाई मिशन की शुरुआत की है। तो आपको याद रखना है ये किस राज्य ने की है, पंजाब राज्य ने की है। देश की पहली चिकित्सा शिक्षा छात्र बीमा योजना किस राज्य में शुरू होगी? तो इसकी जो शुरुआत होने वाली है दोस्तों वो मध्य प्रदेश राज्य में होने वाली है। तो यहाँ पे राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड। यहाँ पे हम बात करें मध्य प्रदेश की, तो मध्य प्रदेश की राजधानी क्या है? भोपाल। वर्तमान में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान है और गवर्नर आनंदीबेन पटेल है। तो आपको याद रखना है चिकित्सा शिक्षा छात्र बीमा योजना मध्य प्रदेश राज्य में शुरू की गई है। हाल ही में किस राज्य में माँ योजना लॉन्च की गई है? तो इसकी जो शुरुआत है दोस्तों वो पश्चिम बंगाल में की गई है। पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने गरीबों को पांच रुपए में भोजन उपलब्ध कराने के लिए यह योजना मतलब माँ योजना लॉन्च की गई है। तो यहाँ पे आपको याद रखना है माँ योजना लॉन्च की है पश्चिम बंगाल ने। यहाँ पे हम बात करते हैं पश्चिम बंगाल की, तो पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री अभी वर्तमान में ममता बनर्जी है, राज्यपाल जगदीप धनखड़ है और लोकसभा सीट, लोकसभा सीट दोस्तों यहाँ पे 42 है और राज्यसभा सीट कितनी है? 16 है। आपको याद रखना है क्योंकि इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। किस राज्य की सरकार ने भिखारी मुफ्त योजना को शुरू किया है? तो इस योजना को शुरू किया है दोस्तों राजस्थान सरकार ने। हाल ही में किस राज्य सरकार ने महासमृद्धि महिला सशक्तिकरण योजना की घोषणा की है? इसकी जो घोषणा की है दोस्तों वो महाराष्ट्र राज्य ने की है। तो आपको याद रखना है यहाँ पे राइट आंसर होगा ऑप्शन थर्ड महाराष्ट्र।
हाल ही में किस राज्य में मुख्यमंत्री आशीर्वाद योजना की शुरुआत की गई है? तो इसकी जो शुरुआत की गई है वो मध्य प्रदेश राज्य में की गई है। तो राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन थर्ड। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान ने मुख्यमंत्री आशीर्वाद योजना का शुभारंभ किया है। दरअसल दोस्तों यह पहल ग्वालियर जिले की है जो बतौर मॉडल अब पूरे राज्य में लागू की जाएगी। और इसका जो मकसद है दोस्तों वो असहाय बुजुर्गों व दिव्यांगों को घर घर राशन पहुंचाना है और पैंसठ वर्ष से अधिक उम्र के असहाय बुजुर्गों को इस योजना का लाभ मिलेगा। तो आपको याद रखना है मुख्यमंत्री आशीर्वाद योजना की जो शुरुआत है वो मध्य प्रदेश राज्य में की गई है। महत्वपूर्ण योजना से लास्ट क्वेश्चन बनता है, आपके द्वार आयुष्मान अभियान किस राज्य में शुरू होने वाला है? तो इसकी जो शुरुआत है दोस्तों वो मध्य प्रदेश में की गई है। राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन टू मध्य प्रदेश। अधिक से अधिक लोगों को आयुष्मान भारत योजना का लाभ पहुंचाने के लिए मध्य प्रदेश में आपके द्वार आयुष्मान अभियान चलाया जाएगा। तो आपको याद रखना है आपके द्वार आयुष्मान अभियान की जो शुरुआत है वो मध्य प्रदेश राज्य में शुरू हुई है। और दोस्तों अभी तक आपने हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इसे लाइक कर दे, क्योंकि आपकी एक लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है। आप इस चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर ले। अब दोस्तों बात करते हैं डे एंड थीम की, मतलब दिवस और विषय। इंपॉर्टेंट दिवस की बात करेंगे और उसकी थीम इस वर्ष क्या है ये भी हम बात करेंगे। तो आपके लिए फर्स्ट क्वेश्चन बनता है, अंतर्राष्ट्रीय वेटलैंड दिवस कब मनाया जाता है? तो ये कब मनाया जाता है दोस्तों? दो फरवरी को। राइट आंसर है ऑप्शन टू। विश्व आर्द्र भूमि दिवस दो फरवरी को मनाया जाता है। दरअसल 1971 की बात करें तो इसी दिन आर्द्र भूमि पर रामसर कन्वेंशन को अपनाया गया था। और इस साल की जो थीम है दोस्तों वो क्या है? Wetlands and water. आपको याद रखना है इस वर्ष की थीम वेटलैंड्स एंड वाटर। अगला क्वेश्चन है, विश्व कैंसर दिवस की थीम क्या है? तो इस दिवस को मनाने के पीछे दोस्तों कैंसर के प्रति जागरूकता फैलाना है और इस दिवस की जो शुरुआत है वो सन 2000 में की गई थी। तो आपको याद रखना है विश्व कैंसर दिवस की जो शुरुआत है वो सन 2000 में की गई थी। और यहाँ पे हम थीम की बात कर रहे हैं तो इस वर्ष की जो थीम है वो I am and I will है। तो आपको याद रखना है यहाँ पे राइट आंसर है ऑप्शन वन। और दोस्तों यहाँ पे आपको कमेंट करके बताना है कि विश्व कैंसर दिवस कब मनाया जाता है। भारत में राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? तो भारत में राष्ट्रीय महिला दिवस प्रत्येक वर्ष 13 फरवरी को मनाया जाता है। तो राष्ट्रीय महिला दिवस सरोजिनी नायडू की जयंती के लिए मनाया जाता है। तो आपको याद रखना है भारत में राष्ट्रीय महिला दिवस है वो 13 फरवरी को मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, इससे पहले आपको यहाँ पे बताना है कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है। इसका जवाब आप जल्दी से कमेंट में करिए। विश्व सामाजिक न्याय दिवस 2021 की थीम क्या है?
तो दोस्तों, इस दिवस को मनाने का पहले मकसद देख लेते हैं। तो यह दिवस विभिन्न सामाजिक मुद्दों जैसे कि बहिष्कार, बेरोजगारी, असमानता, भेदभाव, गरीबी से निपटने के प्रयास को बढ़ावा देने के लिए मनाया जाता है। तो आपको याद रखना है, सामाजिक दिवस प्रत्येक वर्ष 20 फरवरी को मनाया जाता है। ये आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है कि विश्व सामाजिक न्याय दिवस कब मनाया जाता है, तो ये 20 फरवरी को मनाया जाता है। और इस वर्ष की थीम की बात करें तो वो क्या है, a call for social justice in the digital economy. इस वर्ष की थीम क्या है दोस्तों, a call for social justice in the digital economy. Next question है, अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस इंटरनेशनल मदर लैंग्वेज डे कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 21 फरवरी को। राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन थर्ड 21 फरवरी। और दोस्तों आपके लिए यहाँ पे एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चन बनता है, विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? इसका जवाब आपको कमेंट सेक्शन में देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में राष्ट्रीय विज्ञान दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 28 फरवरी को। ये दोस्तों 28 फरवरी को प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है। अब दोस्तों बात करते हैं न्यू अपॉइंटमेंट की, मतलब नई नियुक्तियां की। क्वेश्चन है, अमेजन के नए सीईओ कौन होंगे? तो दोस्तों ये होने वाले हैं एंडी जेसी। हाल ही में दुनिया के दूसरे धनी व्यक्ति जेफ बेजोस ने अमेजन के सीईओ यानी मुख्य कार्यकारी अधिकारी पद को छोड़ने का ऐलान किया है। इस साल की तीसरी तिमाही में वह इस पद को छोड़ देंगे। अब अमेजन के जो नए सीईओ है वो दोस्तों एंडी जेसी होने वाले हैं। और दोस्तों यहाँ पे आपको कमेंट करके बताना है कि अमेजन के संस्थापक कौन है। इसका जवाब आपको जल्दी से देना है दोस्तों। हाल ही में बॉक्सिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया का अध्यक्ष किसे चुना गया है? तो ये चुना गया है अजय सिंह को। राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन वन। हाल ही में अजय सिंह को बॉक्सिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष के रूप में पुनर्निर्वाचित किया गया है। हाल ही में सीबीआई का अंतरिम चीफ किसे नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त किया है दोस्तों प्रवीण सिन्हा को। सीबीआई के वर्तमान एडिशनल डायरेक्टर प्रवीण सिन्हा को अंतरिम चीफ नियुक्त किया गया है। और आपके लिए दोस्तों एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चन बनता है, सीबीआई का मुख्यालय कहां पर स्थित है? इसका जवाब आपको देना है। हाल ही में राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया है? तो ये नियुक्त किया है एस एन सुब्रमण्यम को। राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन थर्ड। यहाँ पे हम दोस्तों बात कर रहे हैं नेशनल सेफ्टी काउंसिल की, मतलब राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद की। तो इसकी जो स्थापना है वो 4 मार्च 1965 में की गई थी और, और इसका जो हेडक्वार्टर है वो मुंबई में स्थित है। और अध्यक्ष वर्तमान में कौन बन गए हैं? एस एन सुब्रमण्यम। तो आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। हाल ही में मारियो ड्रैगी किस देश के प्रधानमंत्री बने हैं? तो ये दोस्तों बने हैं यूरोपीय देश इटली के। राइट आंसर है ऑप्शन वन।
मारियो ड्रेगी यूरोपीय देश इटली के प्रधानमंत्री बन गए हैं। वे यूरोपियन सेंट्रल बैंक के पूर्व प्रमुख भी रह चुके हैं। और दोस्तों ये एक इकोनॉमिस्ट है, मतलब एक अर्थशास्त्री है। आपको याद रखना है मारियो ड्रेगी इटली के नए प्रधानमंत्री बने हैं। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन आईएसए के अगले महानिदेशक कौन बनेंगे? तो ये बनने जा रहे हैं दोस्तों अजय माथुर। राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन फोर अजय माथुर। यहाँ पे हम बात करते हैं आईएसए मतलब इंटरनेशनल सोलर अलायंस की, तो आपको यहाँ पे कमेंट करना है आईएसए का मुख्यालय मतलब इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर स्थित है, इसका जवाब आपको देना है दोस्तों। ऊर्जा और अनुसंधान संस्था के जो प्रमुख है वो अजय माथुर ही थे और इनको दोस्तों अब अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन के अगले महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। तो आपको याद रखना है आईएसए के अगले महानिदेशक के रूप में अजय माथुर को नियुक्त किया गया है। हाल ही में सीरिया के लिए अगले भारतीय राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो सीरिया के लिए दोस्तों भारतीय राजदूत के रूप में महेंद्र सिंह कान्याल को नियुक्त किया गया है। राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन वन महेंद्र सिंह कान्याल। इससे पहले दोस्तों महेंद्र सिंह कान्याल सूरीनाम में भारत के राजदूत थे। तो आपको याद रखना है सीरिया के जो अगले भारतीय राजदूत है वो महेंद्र सिंह कान्याल को नियुक्त किया गया है। मानव अधिकार परिषद सलाहकार समिति के पहले अध्यक्ष भारतीय अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त किया है दोस्तों अजय मल्होत्रा को। राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड अजय मल्होत्रा। अजय मल्होत्रा मानव अधिकार परिषद मतलब ह्यूमन राइट्स काउंसिल के सलाहकार समिति के अध्यक्ष के रूप में चुने जाने वाले ये पहले भारतीय बन गए हैं। इसलिए दोस्तों ये आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। राज्यसभा में विपक्ष के नेता के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त किया है मल्लिका अर्जुन खड़गे को। कांग्रेस नेता मल्लिका अर्जुन खड़गे को राज्यसभा में विपक्ष के नेता के रूप में नियुक्त किया गया है। इससे पहले दोस्तों विपक्ष के नेता गुलाम नबी आजाद थे, तो इनकी जगह लेंगे कौन? मल्लिका अर्जुन खड़गे। टोक्यो 2020 ओलंपिक संचालन समिति का अध्यक्ष किसे चुना गया है? तो ये चुना गया है सिको हाशिमोतो को। राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन टू सिको हाशिमोतो। मध्य प्रदेश विधानसभा का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया है? तो ये नियुक्त किया है गिरीश गौतम को। तो आपको याद रखना है मध्य प्रदेश विधानसभा का जो नया अध्यक्ष है वो गिरीश गौतम को नियुक्त किया गया है। यहाँ पे हम बात कर रहे हैं मध्य प्रदेश की, तो इसकी राजधानी आपको पता है भोपाल है और इसकी जो स्थापना है दोस्तों वो 1 नवंबर 1956 को की गई थी। और इसके मुख्यमंत्री वर्तमान में शिवराज सिंह चौहान, गवर्नर आनंदीबेन पटेल और मुख्य न्यायाधीश मोहम्मद रफीक है। तो आपको याद रखना है मध्य प्रदेश विधानसभा का जो नया अध्यक्ष है वो गिरीश गौतम को नियुक्त किया गया है।
जॉर्जिया देश के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो जॉर्जिया यूरोपीय महाद्वीप में स्थित देश है और इसके जो प्रधानमंत्री बने हैं वो इराकोली गरीबो सवली बने हैं। राइट आंसर है दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन फोर। तो दोस्तों जॉर्जिया एक यूरोपीय महाद्वीप में स्थित देश है और इसकी जो राजधानी है वो क्या है? तबिलिसी। आपको याद रखना है जॉर्जिया देश की राजधानी तबिलिसी है। महत्वपूर्ण नियुक्तियां से दोस्तों लास्ट क्वेश्चन बनता है, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त किया है विजय सांपला को। राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन फोर। विजय सांपला ने राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के अध्यक्ष का पदभार संभाला है। तो आपको याद रखना है राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग मतलब national commission for schedule caste की बात कर रहे हैं यहाँ पे, इसके जो अध्यक्ष है वो विजय सांपला को नियुक्त किया गया है। और दोस्तों यहाँ पे बात आती है राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग की, तो यह एक संवैधानिक निकाय है और इसका जो जिक्र है वो संविधान के आर्टिकल 338 में किया गया है। तो आपको याद रखना है ये आर्टिकल। अब नेक्स्ट कैटेगरी है दोस्तों वर्ल्ड अफेयर्स 2021 के फरवरी मंथ की। जो रूट किस खेल से अपना संबंध रखते हैं? तो ये रखते हैं दोस्तों क्रिकेट से। ये चर्चा में क्यों? तो इंग्लैंड के जो रूट ने अपने सौवें टेस्ट में 200 रन बनाए हैं और ये पहले क्रिकेटर बन गए। इन्होंने भारत के खिलाफ पहले टेस्ट के दूसरे दिन मतलब 6 फरवरी 2021 को यह उपलब्धि हासिल की है। इससे पहले दोस्तों पाकिस्तान के पूर्व कप्तान इंजमाम उल हक, जिन्होंने 2005 में भारत के खिलाफ बेंगलुरु में सौवें टेस्ट में एक सौ चौरासी रन बनाए थे। दोस्तों इससे पहले सर्वश्रेष्ठ स्कोर था, अब 200 हो गया, जो कि इंग्लैंड के जो रूट ने अपने नाम किया। मॉरिस किस टीम के लिए आईपीएल नीलामी में सबसे महंगे खिलाड़ी बन गए हैं? तो दोस्तों ये बन गए हैं राजस्थान रॉयल्स के। राइट आंसर है option third Rajasthan Royal. Chris Morris Rajasthan Royal के लिए आईपीएल नीलामी में सबसे महंगे खिलाड़ी बन गए हैं। यहाँ पे हम बात करते हैं दोस्तों भारतीय प्लेयर की, कृष्णप्पा गौतम की, जिन्होंने आईपीएल 2021 की नीलामी में नए सुपर किंग्स के लिए सबसे महंगे अनकेप्ड भारतीय खिलाड़ी ये बने हैं। तो आपको याद रखना है कृष्णप्पा गौतम आईपीएल 2021 की नीलामी में चेन्नई सुपर किंग्स के लिए सबसे महंगे अनकैप्ड भारतीय खिलाड़ी बन गए हैं। निम्नलिखित में से किस देश की क्रिकेट टीम 100 अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी मैच जीतने वाली दुनिया की पहली टीम बन गई है? तो ये बन गई है दोस्तों पाकिस्तान। पाकिस्तान ने यह उपलब्धि दोस्तों दक्षिण अफ्रीका को चार विकेट से पराजित करके हासिल की है। तो आपको याद रखना है 100 अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी मैच जीतने वाली दुनिया की पहली टीम पाकिस्तान है। हाल ही में भारत सबसे बड़े अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम की आधारशिला कहाँ रखी है? तो अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम की जो आधारशिला है वो उड़ीसा के सुंदरगढ़ में रखी है। राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन वन। उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने 16 फरवरी को सुंदरगढ़ जिले के राउरकेला में भारत के सबसे बड़े अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम की आधारशिला रखी है। और दोस्तों, इस हॉकी स्टेडियम का नाम स्वतंत्र सेनानी बिरसा मुंडा के नाम पर रखा जाएगा। तो आपको याद रखना है, भारत के सबसे बड़े अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम की जो आधारशिला है वो उड़ीसा के सुंदरगढ़ में रखी है। भारत की पहली भूतापीय विद्युत परियोजना कहाँ स्थापित की जाएगी? तो ये स्थापित की जाएगी दोस्तों लद्दाख में। हाल ही में किस राज्य ने कोविड 19 वॉरियर मेमोरियल बनाने की घोषणा की है? तो इसकी घोषणा की है दोस्तों उड़ीसा राज्य ने। राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन टू। उड़ीसा राज्य ने कोविड 19 वॉरियर्स द्वारा की गई सेवा एवं बलिदान की याद में कोविड 19 वॉरियर मेमोरियल बनाने की घोषणा की है। भारत का सबसे बड़ा भित्ति चित्र कहाँ बनाया गया है? तो ये बनाया गया दोस्तों चेन्नई में। राइट आंसर है ऑप्शन वन। और, और दोस्तों ये खास इसलिए है क्योंकि इसमें पांच लोगों का छायाचित्र दिखाया गया है, जिसमें तीन एचआईवी से ग्रसित है और इस भित्ति चित्र का जो मकसद है वो एड्स से ग्रसित लोगों को सशक्त करना है। तो आपको याद रखना है भारत का सबसे बड़ा भित्ति चित्र चेन्नई में बनाया गया है। मध्य प्रदेश कैबिनेट ने आदिम जाति कल्याण विभाग का नाम बदलकर निम्नलिखित में से क्या रखने का निर्णय लिया है? तो इसका जो नाम है दोस्तों वो जनजातीय कार्य विभाग करने का निर्णय लिया है। राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन वन, जनजातीय कार्य विभाग। हाल ही में भारत की सबसे युवा महिला पायलट कौन बन गई है? तो ये बन गई है आयशा अजीज। राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन टू दोस्तों, आयशा अजीज। 25 वर्ष की आयशा अजीज कश्मीर की रहने वाली है और आयशा अजीज भारत की सबसे युवा महिला पायलट बन गई है। तो आपको याद रखना है, राइट आंसर है ऑप्शन टू। हाल ही में जारी डेमोक्रेसी इंडेक्स में भारत का कौन सा स्थान है? तो इस इंडेक्स में दोस्तों भारत का स्थान है तिरपनवा। द इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट के अनुसार भारत 2020 में डेमोक्रेसी इंडेक्स की वैश्विक रैंकिंग में दो स्थान गिरकर तिरपनवें स्थान पर आ गया है। यहाँ पे हम दोस्तों शीर्ष स्थान पर बात करें तो नॉर्वे है और शीर्ष पांच की जो श्रेणी में वो नॉर्वे, आइसलैंड, स्वीडन, न्यूजीलैंड और कनाडा है। तो आपको याद रखना है भारत का स्थान कौन सा है, तिरपनवा। भारत में पहली बार कौन सा डिजिटल बजट के रूप में पेश किया गया है? तो ये बजट पेश किया है दोस्तों केंद्रीय बजट 2021। भारत में पहली बार केंद्रीय बजट 2021 डिजिटल फॉर्म में पेश किया गया है। केंद्रीय मंत्री वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने टेबलेट से यह बजट पेश किया था और वित्त मंत्री ने यूनियन बजट मोबाइल ऐप भी लॉन्च किया था और इस मोबाइल ऐप के जरिए सांसद एवं अन्य लोग बजट को आसानी से पढ़ सकते थे। तो, तो आपको याद रखना है डिजिटल बजट केंद्रीय बजट 2021 के रूप में पेश किया गया है।
देश का पहला कोविड मुक्त केंद्र शासित प्रदेश कौन सा बन गया है? तो दोस्तों ये कौन सा बन गया है? अंडमान और निकोबार द्वीप समूह। राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन थर्ड। मध्य प्रदेश में कहाँ पर डकैतों पर म्यूजियम बनाया जाएगा? तो ये बनाया जाएगा दोस्तों भिंड में। राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन वन। मध्य प्रदेश के भिंड में डकैतों पर एक म्यूजियम बनाया जाएगा। हाल ही में किसने औपचारिक रूप से भारत का पहला डीजल ट्रैक्टर जिसे सीएनजी में परिवर्तित किया है, इसे लॉन्च किया है दोस्तों? तो इसे लॉन्च किया है दोस्तों नितिन गडकरी ने। केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी द्वारा 12 फरवरी को भारत का पहला डीजल ट्रैक्टर जिसे सीएनजी में परिवर्तित किया गया है, इसे औपचारिक रूप से लॉन्च किया गया था। निम्नलिखित में से कौन सा शहर भारत का पहला डॉल्फिन रिसर्च सेंटर बन जाएगा? तो ये बनने जा रहा है दोस्तों पटना शहर। बिहार का पटना शहर भारत का पहला डॉल्फिन रिसर्च सेंटर बन जाएगा। हाल ही में दुनिया का सबसे बड़ा पवन ऊर्जा संयंत्र कहां पर स्थापित किया जाएगा? तो ये स्थापित किया जाएगा दोस्तों दक्षिण कोरिया में। तो यहाँ पे हम दोस्तों बात करते हैं दक्षिण कोरिया मतलब साउथ कोरिया की, तो इसकी राजधानी सियोल है और इसकी जो मुद्रा है मतलब यहाँ की जो करेंसी है वो साउथ कोरियन वोन है। सियोल शांति पुरस्कार की अगर हम बात करें तो ये साउथ कोरिया द्वारा ही दिया जाता है। और सियोल शांति पुरस्कार 2019 का अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के अध्यक्ष थॉमस बॉच को दिया गया है। तो आपको याद रखना है, सबसे बड़ा पवन ऊर्जा संयंत्र दक्षिण कोरिया में स्थापित किया जाएगा। तो दोस्तों आज का सेशन यहीं पर एंड होता है। अगर ये वीडियो लेक्चर आपको अच्छा लगा हो तो इसे जरूर लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लेना। Thank you so much guys for watching this video.